नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, इस वीडियो में TGT PGT 2021 की परीक्षा में जो छात्र बैठने वाले हैं उनके लिए सफलता के कुछ मंत्र हम बताएंगे, उन पर डिस्कस करेंगे, इनको फॉलो करेंगे आप तो सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों, वीडियो को फटाफट लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे हमारे चैनल से अपलोड होने वाले इस तरह के वीडियो आपको तुरंत मिल सके। तो देखिए, सफलता का जो पहला मंत्र होता है वो ये होता है कि आपके अंदर निगेटिविटी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। निगेटिविटी इन द सेंस, जैसे कि अभी लोग कह रहे थे कि ये पंचवर्षीय योजना है, TGT PGT ये हो ही नहीं सकती, 2022 के बाद परीक्षा होगी, इलेक्शन खत्म होने के बाद नई सरकार आएगी तब परीक्षा कराएगी, एक सरकार में केवल एक ही भर्ती क्लियर होती है और इस साल 2016 वाली भर्ती क्लियर हुई है। तो ऐसा कुछ नहीं है, कंडीशंस हर समय अलग-अलग होती हैं। ये एक नकारात्मक विचार था और इस नकारात्मक विचार की वजह से बहुत सारे छात्रों ने पढ़ाई की ही नहीं। तो अभी देखिए कितनी तेज़ी से सब कुछ हुआ। यह परीक्षा आपकी जून में होनी थी, जून में हो जाती परीक्षा, लेकिन कोरोना की वजह से थोड़ा सा विलंब हुआ है और अब परीक्षा बहुत तेज़ी से हो रही है, बहुत ही जल्दी हो रही है। केवल 40 दिन आपके पास बचा हुआ है। तो इस 40 दिन में भी आपके अंदर एक नकारात्मक विचार आ रहा है, निगेटिविटी एक अंदर आपके अंदर आ रही है कि अब तो कुछ हो ही नहीं सकता, आप क्या करें, 40 दिन बचा हुआ है। तो इसका त्याग कर दीजिए, पॉजिटिव विचार अपने अंदर रखिए। तो पहला मंत्र जो है हमारा ये कि पॉजिटिव विचार अपने आप रख, अपने अंदर रखिए। 40 दिन बहुत होता है TGT और PGT की परीक्षा को पास करने के लिए, और ये गोल्डन चांस है। पदों की संख्या बहुत ज़्यादा है, इंटरव्यू इसमें है नहीं, माइनस मार्किंग है नहीं, तो क्यों परेशान हैं आप? तो पहला रूल फॉलो कीजिए कि पॉजिटिव विचार अपने अंदर रखिए, सिलेक्शन आपका होगा। आप कभी मत सोचिए कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो सकता। भाई 40 दिन आप दिन रात एक करके परिश्रम करेंगे तो इससे क्या होगा आपका, या तो सिलेक्शन हो जाएगा। अगर सिलेक्शन नहीं भी मान लीजिए होता है तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाएगी आगे आने वाली परीक्षाओं के लिए। हो सकता है कुछ लोग यहाँ पे TGT PGT के बाद GIC प्रवक्ता की परीक्षा देने, देना चाहते हो, अप्लाई किया हो उन्होंने, तो ये पर, ये तैयारी उनके आगे काम आएगी। वो परीक्षा भी बहुत दूर नहीं है, सितंबर में उसको वो भी परीक्षा है। तो ये तो हो गया फर्स्ट रूल। सेकेंड रूल मैं अपने कई वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि आप 6 घंटे कम से कम पढ़िए। सेकेंड रूल, कंटिन्यू डेली 6 घंटे पढ़िए। कहीं से भी टाइम निकालिए, किसी भी तरह से टाइम निकालिए, 6 घंटे डेली पढ़िए। और इस 6 घंटे को पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि किस तरह से बांट के पढ़ना है। कि देखिए, पढ़ना आपको टेक्स्ट बुक भी पड़ेगा, ऑनलाइन भी पढ़ना पड़ेगा, यानी कि अगर आपने कोई ऑनलाइन कोर्स परचेज़ किया तो वहाँ भी पढ़ाई करनी पड़ेगी। और अगर आप यूट्यूब चैनल पे कुछ वीडियोस देखते हैं, कुछ अच्छे चैनल्स हैं उनके वीडियोस देखते हैं तो वहाँ से भी आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। कुछ पढ़ाई आपको व्हाट्सएप और कुछ पढ़ाई टेलीग्राम ग्रुप में भी करनी पड़ेगी। इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज बहुत ज़रूरी है, टेस्ट सीरीज भी आप करते रहिएगा। तो ये हो गया कंटिन्यूटी। पहली, पहला रूल है पॉजिटिविटी, दूसरा रूल है कंटिन्यूटी। अब तीसरे रूल के बारे में डिस्कस करते हैं यहाँ पे। तीसरा रूल ये है कि इस समय आपको भटकना नहीं है।
केवल और केवल सेलेक्टिव चीज़ें पढ़नी है। और इसमें देखिए <clears throat> जो इसमें माहौल है बहुत अच्छा है। लॉकडाउन अभी भी चल रहा है, शनिवार और इतवार को लॉकडाउन चल रहा है। बहुत ज़्यादा आपको इधर उधर मूव भी नहीं करना है, कोरोना का माहौल है तो घर में रह के आप पढ़ाई कर सकते हैं। केवल एक ड्रॉबैक आपके सामने है, वो ये है कि ऑफलाइन क्लासेस किसी कोचिंग में नहीं चल रही है। तो खैर अब कोचिंग में ऑफलाइन क्लासेस करने का भी समय नहीं है। अगर आपको क्लास करनी है तो ऑनलाइन कीजिए, किसी भी कोचिंग से कीजिए, जहाँ पे आपका कोर्स उपलब्ध होता है वहाँ से कीजिए, और जो आपका सब्जेक्ट है उसका स्टैंडर्ड मटेरियल जहाँ से मिलता है वहाँ से लीजिए। ठीक है, तो तीसरा रूल ये हो गया कि आपको 40 दिन बिल्कुल लगातार पढ़ाई करनी है। अगले रूल की तरफ बढ़ने से पहले जो छात्र नए हैं, पहली बार चैनल पे आए हैं, उनको ये बता दें कि CP Smart Classes का अपना मोबाइल एप्लीकेशन है और गूगल प्ले स्टोर में आप CP Smart Classes लिखेंगे तो आपको ये मोबाइल एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसको आप डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पे हम TGT, PGT और GIC प्रवक्ता की तैयारी करवाते हैं। TGT, PGT के लिए जो कोर्सेस उपलब्ध हैं उसमें है संगीत का कोर्स, म्यूजिक का कोर्स, कला का कोर्स, मैथमेटिक्स का कोर्स और इंग्लिश का कोर्स। बायोलॉजी का नया कोर्स शुरू किया गया है, क्रैश कोर्स, जो कल से शुरू हो रहा है। अभी कल से शुरू हो रहा है, फर्स्ट क्लास जो है कल होगी और इसकी फ़ीस में 50% डिस्काउंट है आज प्रवेश लेने पे। अगर आप प्रवेश ले लेते हैं आज रात में 12 बजे तक तो आपको 50% डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा। वहाँ पे आपको एक डिस्काउंट कूपन मिलेगा, उसको आप अप्लाई करके यहाँ पे प्रवेश ले सकते हैं, फ़ीस आपकी आधी हो जाएगी। इसके साथ साथ कई टेस्ट सीरीज भी है, जैसे GIC प्रवक्ता की जीएस की टेस्ट सीरीज और TGT PGT की कई विषयों की टेस्ट सीरीज है, उसको भी आप देख सकते हैं। और उर्दू एक ऐसा विषय है जिसमें आसानी से चयन हो सकता है और इसका मैं आपको बहुत बेहतरीन नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा। अगर आपको नोट्स चाहिए तो हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है उस नंबर पे आप हमको व्हाट्सएप कीजिए, आठ सौ उनतीस नौ सौ बाईस सिक्स नाइन सिक्स जीरो, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर आप हमको व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको नोट्स मिल जाएंगे। चौथा रूल है, इसमें आप प्रैक्टिस पेपर सॉल्व कीजिए। पुराने जो पहले एग्जाम में प्रैक्टिस पेपर आए हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जितना आपको मिल पाए उतना सॉल्व कीजिए, क्योंकि वहाँ से बहुत से क्वेश्चन से उठा लिए जाते हैं और कुछ क्वेश्चंस वहाँ से जो नहीं उठाए जाते हैं वो उसी तरह के क्वेश्चंस होते हैं, उसी तरह के क्वेश्चंस दोबारा आपसे पूछ लिए जाते हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, कोई एक क्वेश्चन जैसे पूछा गया तो उस प्रश्न का जो उस प्रश्न के से जो दूसरा प्रश्न बनता है वो भी इस साल जो पिछले साल पूछा गया उस साल पूछा जा सकता है। तो आप जितना प्रैक्टिस सेट आपको मिल पाए, पुराने पिछले साल के पेपर जितने मिल पाए वो सबसे ज़्यादा सॉल्व कीजिए। करीब करीब जो है 35 से 40% प्रश्न जो है वहीं से मिलते हैं। TGT PGT का ही नहीं, आप GIC प्रवक्ता का प्रश्न पत्र आपको मिले तो आप उसको भी सॉल्व कीजिए, और LT GRADE का मिले तो आप उसको भी सॉल्व कीजिए, D triple S B का मिले तो उसको भी सॉल्व कीजिए। ये बहुत ज़रूरी है। ये आपके 30 से 35% नंबर जो है इसी से आ जाएंगे खाली। और पांचवें रूल पे आते हैं। पांचवा रूल जो है ये कि आप जो सिलेक्टेड आपका टॉपिक है, जो भी सिलेक्टेड टॉपिक है उसको पढ़िए। जैसे कि ऑलमोस्ट चौदह पंद्रह चैप्टर सभी सब्जेक्ट में हैं, जो मेन मेन सब्जेक्ट दिए गए हैं, तो हर चैप्टर को आपको ध्यान में रख के पढ़ना है। हर चैप्टर से कुछ न कुछ इम्पोर्टेंट ही आएगा। और पढ़ाई का जो उचित समय है छः घंटा, जो मैंने आपको बताया है, इसको आप बांट लीजिए। छः घंटा एक बार में बैठ के छः घंटा नहीं पढ़ना, एक बार बैठ के कर पढ़ेंगे तो सब सबके सर के ऊपर से आपके निकल जाएगा। इसको ब्रेक कर लीजिए, तीन चार कैटेगरी में ब्रेक कर लीजिए। जिस जो एक एक घंटा खाली पढ़ सकते हो उसको छः टुकड़ों में बांट ले और अलग अलग टाइम पे पढ़ें। सुबह शाम दोपहर रात, जब भी आपको अच्छा लगे, जब भी आपको फुर्सत हो, आप उस समय इसको पढ़ें। और रिवीजन, छठा रूल है कि रिवीजन बहुत ज़रूरी है। एक घंटा आप पूरा पूरा रिवीजन के लिए निकालते हैं, एक घंटा डेली रिवीजन। और मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि एक घंटा आप कैसे निकालेंगे। तीस मिनट आप आज सुबह निकालिए रिवीजन के लिए, तीस मिनट आज रात में। जब आप पढ़ने बैठते हैं तो सबसे पहले तीस मिनट आप जो पहले के कल पढ़ चुके हैं उसको पढ़िए, रिवीजन कीजिए उसको, मेन मेन पॉइंट्स को आप उसमें देखिए। आज रात में सोने से पहले दिन भर में जितना आपने पढ़ा है वो आप फिर से रिवाइज कीजिए। और ये जब कल सुबह उठेंगे आप फिर से तीस मिनट करेंगे तो ये पूरा आपका एक घंटा रिवीजन में हो जाएगा। सुबह शाम को मैंने इसलिए बांटा है क्योंकि जो चीज़ें आप भूल जाएंगे कल पढ़ी हुई आज रिवाइज करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, और आज पढ़ा हुआ आज करेंगे तो आपको डबल रिवीजन हो जाएगा, यानी कि आज जो दिन भर पढ़ा वो रात में रिवाइज कर लिया, फिर इसी चीज़ को कल सुबह रिवाइज कर लिया। तो ये छठा रूल है कि रिवीजन को दो पार्ट में बांट के करिए आप रिवीजन। सेवेंथ रूल, आप ये मान लीजिए कि आपका चयन हंड्रेड परसेंट होगा, बिल्कुल एक परसेंट भी डाउट मत रखिए अपने ऊपर, एक कॉन्फिडेंस अपने अंदर लाइए। जब आप कॉन्फिडेंस अपने अंदर लाएंगे तभी आप कॉन्फिडेंस के साथ बैठकर पेपर कर पाएंगे। आप ये मान लीजिए आज कि जैसे आपने TGT आर्ट का फॉर्म भरा हुआ है, तो आप ये आप मान लीजिए कि मैं आर्ट का टीचर ही बनूंगा और मेरा इसमें हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होना है। ये आपको अपने आप से कहना है, इससे आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी। और सातवां रूल हो गया ये। आठवें रूल के बारे में हम बात करते हैं। आठवां रूल जो है ये लोड लेके पढ़ाई नहीं करनी है, कभी भी टेंशन लेके पढ़ाई नहीं करनी है, घबराना बिल्कुल नहीं है कि मेरा इतना छूटा हुआ उतना छूटा हुआ कैसे करेंगे इसको, इसको ये बिल्कुल दिमाग में लाना ही नहीं है। आपको बस केवल अपना काम करना है। जो मेरा अपना खुद का बनाया हुआ कोटेशन है, आज मैं आपको इस वीडियो में बोल रहा हूँ, उस कोटेशन को कहीं नोट कर लीजिए। वो कोटेशन बहुत ज़रूरी है। कोटेशन है, in every challenges of my life I shall do my best without worrying about the future. यानी कि आपके सामने अभी क्या है, आपके सामने अभी चालीस दिन है, तो चालीस दिन में आप अपना बेस्ट दीजिए, सबसे अच्छा पढ़िए। फ्यूचर की चिंता मत कीजिए कि सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। जहां आप फ्यूचर की चिंता कर लेंगे तो आज आप अपना बेस्ट दे ही नहीं पाएंगे।
आठवां रूल आठवां रूल ये है कि आप अगर हो सके तो ग्रुप स्टडी कीजिए। ग्रुप स्टडी आपके जो फ्रेंड्स हैं उनके ग्रुप में रहिए, जो कोर्स आपने ज्वाइन किया है, जो कोचिंग आपने ज्वाइन किया है, उसके ग्रुप में रहिए। ग्रुप स्टडी बहुत ज़रूरी है। सोशल मीडिया का ज़माना है और सोशल मीडिया में पढ़ाई बहुत ही आसान है। नवा रूल, नाइन्थ रूल जो है, मेरिट इसकी काफ़ी हाई जाएगी। तो इस गफलत में बिल्कुल मत रहिए कि हम 80 प्रश्न सही करके सिलेक्ट हो जाएंगे। हो सकता है कि मैथ जैसे सब्जेक्ट में आप 80 प्रश्न करके सही करके सिलेक्ट हो जाए, लेकिन ये सभी एग्जाम्स के लिए नहीं है। TGT कला के जो छात्र हैं, TGT ART के जो छात्र हैं, आज मैंने अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे एक फुल लेंथ टेस्ट अपलोड किया है। 112 प्रश्न, एक सॉरी 125 प्रश्न है, 125 प्रश्नों का टेस्ट अपलोड किया है। आप इसको वहाँ पे करके देख सकते हैं कि आपको कितना आपका स्कोर इसमें हुआ है और बाकी छात्रों को कितना आ रहा है। मेरिट आपको आपको अपनी पोजीशन पता चल जाएगी। इसी तरह से TGT म्यूजिक का भी हमने आज 125 प्रश्नों का टेस्ट अपलोड किया है, इसको भी आप दे सकते हैं। आप मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। इस टेस्ट को आप करके देखिए, उसके बाद आपको अंदाज़ा लग जाएगा। जिनको हमने पढ़ाया है, जो हमारे क्लास अटेंड किए, जो उन्होंने हमारा कोर्स परचेज किया है, वो 117 118 नंबर इसमें ला रहे हैं 125 में से। आप भी देख लीजिए आपके कितने आ रहे हैं। अगर आपके 105 से ऊपर आ रहे हैं तो आप कंपटीशन में हैं, 100 के ऊपर आ रहे हैं तब भी कंपटीशन में हैं, लेकिन अगर 100 के नीचे आ रहे हैं तो आपको परिश्रम करना पड़ेगा। अब हम आपको अंतिम रूल बताएंगे। जो अंतिम रूल है ये है दसवां रूल जो है आपका, इसको बोलते हैं सफलता की सीढ़ी। हालांकि इस पर हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे आपको। सफलता की सीढ़ी सभी को आसानी से नहीं मिलती है, किसी को जल्दी मिल जाती है, किसी को लेट मिलती है। कुछ लोग सफलता की सीढ़ी के नज़दीक पहुंचकर सोचते हैं यार इस सीढ़ी पर चढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। सीढ़ी मतलब ये स्टेप्स हैं जिस पे आप पहुंच के सिलेक्शन तक पहुंचेंगे। कुछ लोग एक दो पावदान चढ़ने के बाद उतर आते हैं, कंफ्यूज टाइप के लोग होते हैं। ये बहुत ही कंफ्यूज टाइप के लोग होते हैं जो सफलता की सीढ़ी पर एक दो पावदान चढ़ने के बाद उतर आते हैं। और कुछ लोगों को तो मिलता ही नहीं। मान लीजिए आपने कोई बुक उठाई, उस बुक उठाई कि आप मार्केट में गए, कोई बुक आप देख रहे हैं ख़रीदने के लिए, वो बुक आपने देखी, आपने हाथ में उठाया, अनफॉर्चुनेटली वो बुक आपके हाथ में आई, आपने उसको पलट कर देखा, बुक अच्छी थी, लेकिन आपने उसका प्राइस देख के या कुछ और देख के आपने उसको परचेज नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि उस बुक से ही हो सकता है बहुत सारे क्वेश्चन परीक्षा में आए, यानी कि वो बुक आपकी सफलता की सीढ़ी थी। अगर वो बुक आपको मिल जाती तो आप सफल हो जाते, लेकिन आपने उस बुक को छोड़ दिया। याद रखिए, किस्मत सभी का दरवाज़ा एक बार ज़रूर खटखटाती है। ये आपके ऊपर है कि आप दरवाज़ा खोलते हैं कि नहीं खोलते हैं। बहुत सारे लोगों को ऐसी सफलता के बहुत सारे अवसर मिलते हैं, बहुत सारे सफल लोगों से मुलाकात होती है, सफल लोग कुछ बताते हैं, कुछ मंत्र देते हैं, उसको अगर वो फॉलो करते हैं तो सफल हो जाते हैं। तो ये मैंने आपको 10 मंत्र यहाँ पे बताए हैं, 10 तरीके बताए हैं। इनको अगर आप फॉलो करेंगे तो मेरा ऐसा मानना है कि आप सफलता की की तरफ अग्रसर हो जाएंगे और जल्दी आपको सफलता मिलेगी। 40 दिन कुछ नहीं होता, 40 दिन भूल जाइए सब कुछ, जैसा हम कह रहे हैं 40 दिन आप उस तरह से पढ़िए, बाकी आप जिस तरह से पढ़ रहे हो तो करते रहिए, जो हमने कुछ बताया है उसके ऊपर भी ध्यान रखिए। और इन 40 दिन में सबसे ज़रूरी चीज़ नोट कर लीजिए कहीं पर, आपको किताबी कीड़ा नहीं बनना है, बुक वार में आपको नहीं बनना है। किताबी कीड़ा बन जाएंगे, दिन भर घर में एक कमरे में पैक रहेंगे तब भी कुछ नहीं होगा। आप अपनी सारी एक्टिविटी कीजिए, दोस्तों से मिलिए, घूमिए फिरिए, टीवी देखिए, गाने सुनिए, और जो कुछ लोग टिकटॉक के फ्रेंड होते हैं, टिकटॉक वगैरह सब यूज करिए, लेकिन बस ये छः घंटे ज़रूर निकालिए। व्हाट्सएप चैटिंग कीजिए दोस्तों से, लेकिन ये छः घंटे ज़रूर निकालिए बस। बिल्कुल टेंशन फ्री होके पढ़िए, सफल हो जाएंगे। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और ये वीडियो आप लोग देखते हैं, आपको पसंद भी आता है, लेकिन मैं देखता हूँ वीडियो बहुत कम लोग लाइक करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। व्यूज़ में देखता हूँ कि 4000 चला गया और लाइक जो है 400 भी नहीं जाता है। ऐसा क्यों होता है? अगर कुछ मोटिवेशन की चीज़ें हम आपको बताते हैं तो आप अगर हम वीडियोस को लाइक करेंगे तो हमारा भी प्रोत्साहन बढ़ेगा, जिससे हम आगे भी आपके लिए कुछ और इस तरह की चीज़ें लेके आ सकेंगे। तो दोस्तों लाइक कीजिएगा वीडियो को और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, उन ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा जहां आप रहते हैं, व्हाट्सएप, टेलीग्राम। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो में। बने रहें आप CP Smart Classes के साथ। धन्यवाद।